Hello guys, once again welcome to my channel the study target. आज से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं मैथ, ठीक है। और मैथ में हम लोग क्या करेंगे, पूरी तरह से कवर करने वाले मैथ्स को percentage से स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि percentage is the most important chapter, ठीक है, होल मैथमेटिक्स। तो इसमें क्या होगा कि अगर आप percentage सीख लेते हैं तो आपका प्रॉफिट लॉस, सीआई, एसआई, उसके बाद ग्राफिकल, उसके बाद जो अदर क्वेश्चंस आते हैं सब में, मतलब कोई भी चैप्टर आप पढ़ लीजिए, percentage वहाँ पे हंड्रेड परसेंट होगा, ठीक है। तो इसलिए हम लोग percentage से स्टार्ट कर रहे हैं और वन बाई वन करके एक एक कवर करते चलेंगे। percentage में लगभग बारह से पंद्रह टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, हर टाइप के लगभग मैं पांच क्वेश्चन कवर कराऊंगा। पहले मैं क्या करूंगा, आपको कॉन्सेप्ट बताऊंगा, उसके बाद उस टाइप का एक पांच क्वेश्चन सॉल्व करा दूंगा। उससे क्या होगा, आपका वो तैयार हो जाएगा। उस तरह से आप क्या करेंगे, एक एक चैप्टर वाइज पूरी तरह से तैयारी करते चलेंगे, कॉन्सेप्ट को नोट करते चलेंगे, क्वेश्चन को समझते चलेंगे। उसके बाद जब आप percentage को लगाएंगे तो आपका एकदम क्लियर हो जाएगा। अब देखिए इसमें फ़ायदा क्या होने वाला है, अगर आप लोग कोई भी तैयारी करते हैं, ठीक है, कोई भी तैयारी करते हैं तो वहाँ पे क्या होता है कि आप क्या करते हैं, क्वेश्चंस को देखते हैं कि एनटीपीसी में आया है, एसएससी में आया, बैंक में आया, इसको पढ़ लें तो आ जाएगा। भाई क्वेश्चन वो आता ही नहीं है, है ना, क्वेश्चन कुछ और आएगा। वहाँ पे जब जाते हैं आप एग्जाम में तो आपसे क्वेश्चन बनते ही नहीं है। क्यों? क्योंकि कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता है। तो पहले कॉन्सेप्ट को क्लियर करिए, उसके बाद चाहे अनसॉल्व लगाइए, चाहे जो भी एग्जाम दीजिए, आराम से क्लियर हो जाएगा। तो जो आज का टॉपिक है ये आपका रेलवे, एसएससी, बैंक, कोई भी एग्जाम हो, सबके लिए आपका कवर होने वाला है और पूरी मैथमेटिक्स यहाँ पे मैं फिनिश करने वाला हूँ वन बाई वन करके। तो अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसको और फ्रेंड्स के साथ अपने शेयर करिए, ठीक है। तो चलिए समझते हैं क्या होता है percentage और पहले टाइप को देखते हैं किस तरह के क्वेश्चंस फर्स्ट टाइप में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले कॉन्सेप्ट की अगर बात करें कि percentage यानी प्रतिशतता, है ना, percentage का मतलब क्या होता है, प्रतिशत यानी percentage, सेंट का मतलब सेंचुरी, पर का मतलब वन अपॉन, है ना, तो वन अपॉन हंड्रेड होता है percentage का मतलब। इसका मैंने जो कॉन्सेप्ट वाला वीडियो है मैंने पहले बताया हुआ है, उसको उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको देख लीजिएगा। यहाँ पे मैं थोड़ा सा बस आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ। तो परसेंट का मतलब क्या होता है, हंड्रेड, है ना, वन अपॉन हंड्रेड। अब ये हंड्रेड अगर इस तरफ चला जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी, क्योंकि ए वाला इस तरफ चला गया तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू वन होती है, है ना। अगर आपसे कोई बोले कि दस परसेंट की वैल्यू बताइए, तो दस परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, देखिए टेन, और परसेंट का मतलब हो गया वन अपॉन हंड्रेड, जब इसको कट करेंगे तो कितना हो जाएगा, वन अपॉन टेन। तो आप इसको याद रखेंगे कि दस परसेंट का मतलब होता है divide by ten, divisible by ten. Means अगर आपसे बोले कि सिक्सटी फाइव का टेन परसेंट, तो आप क्या करेंगे, सिक्सटी फाइव को टेन से मन में डिवाइड कर लेंगे और बता देंगे सिक्स पॉइंट फाइव होगा, ठीक है। अब देखिए एक परसेंट, एक परसेंट की वैल्यू क्या होती है, वन अपॉन हंड्रेड होती है, मैंने ही बताया है। तो इसका मतलब अगर आपसे कोई बोले वन परसेंट तो आप बोलेंगे कि डिविजुअल बाई मतलब हंड्रेड से क्या करना है, डिवाइड करना है। मीन्स अगर सिक्सटी फाइव का अगर आपसे वन परसेंट पूछा जा रहा है तो आप क्या करेंगे, सिक्सटी फाइव को अपने मन में हंड्रेड से डिवाइड करेंगे और बोल देंगे जीरो पॉइंट सिक्स फाइव आएगा डायरेक्ट आंसर, ठीक है। यानी इंपॉर्टेंट क्या मिला यहाँ से, टेन परसेंट का मतलब होता है डिवाइड बाई टेन, वन परसेंट का मतलब होता है डिवाइड बाई हंड्रेड। दो चीज़ें यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपको समझने वाली है। उसके बाद देखिए, जैसे मान लिया आपसे पूछा कि दस का सिक्सटी फाइव परसेंट, ठीक है, तो आप इसको क्या करेंगे, आप इसको ऐसे समझेंगे सिक्सटी फाइव का टेन परसेंट, क्योंकि उससे कोई फर्क नहीं होने वाला, दोनों का आंसर सेम आएगा, क्योंकि टेन परसेंट का मतलब आपको पता है ना, डिवाइड बाई टेन, तो सिक्सटी फाइव को टेन से डिवाइड किया तो कितना मिल गया, सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है। जब टेन परसेंट का मतलब पता है तो हम टेन को परसेंट के percentage के रूप में इस्तेमाल करें और सिक्सटी फाइव को क्वेश्चन के रूप में इस्तेमाल करें, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन हमारा रहेगा, अगर क्वेश्चन रहेगा टेन का सिक्सटी फाइव परसेंट, तो आप उसको याद करेंगे सिक्सटी फाइव का टेन परसेंट, क्लियर है। अब उसके बाद देखिए, अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आती है, जो जनरल मेथड होते हैं, बाकी जानते तो आप सब कुछ हैं, फिर भी मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे रहा हूँ कि जो हंड्रेड परसेंट होता है इसकी वैल्यू वन होती है, है ना। तो मतलब percentage को फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दें, यहाँ पे ये percentage में है और इधर क्या मिलेगा, वैल्यू फ्रैक्शन में मिलेगा, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू वन होती है, तो अगर इसको आप टू से डिवाइड करेंगे, अगर इसको टू से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट। फिफ्टी परसेंट की वैल्यू इसको भी टू से डिवाइड करेंगे तो वन बाई टू, फिर इसको टू से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा ट्वेंटी फाइव परसेंट, फिर इसको टू से डिवाइड करेंगे तो वन बाई फोर, मतलब जहाँ पे ट्वेंटी फाइव परसेंट लिखा रहेगा उसको आप समझ जाइए वन बाई फोर होता है, ठीक है। और इसका अगर टू से डिवाइड करेंगे तो साढ़े बारह परसेंट यानी वन बाई एट हो जाएगा। तो ये चार चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। उसके बाद देखिए और क्या आता है कि हंड्रेड परसेंट की वैल्यू अगर आपको पता है वन होती है, कोई भी चीज़ अपने आप में क्या होती है, हंड्रेड परसेंट होती है और उसका वैल्यू हमेशा वन होता है, ठीक है। यही सपोज करके हम क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पे देखिए जब इसको थ्री से आप डिवाइड करेंगे ना तो ये thirty three and one by three percent आएगा। तो इसका मतलब हो गया इसको भी आपको क्या करना है, थ्री से डिवाइड कर लेना है, तो ये कितना हो जाएगा वन बाई थ्री, यानी तैंतीस से ही एक बटे तीन का मान कितना होता है, वन बाई थ्री होता है। फिर इसको छाछठ से ही, मतलब इसमें क्या किया, दो से गुना कर दिया, तो जब इसको छाछठ से ही दो बटे तीन अगर आप कर देंगे, मतलब इसमें टू से गुणा किया तो देखिए छाछठ से ही दो बटे तीन हो जाएगा, तो इधर भी क्या हो जाएगा, दो से गुणा हो जाएगा, तो यानी छाछठ से ही दो बटे तीन का मान कितना होता है, दो बटे तीन। छाछठ से ही दो बटे तीन परसेंट का वैल्यू कितना होता है, दो बटे तीन। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में होनी चाहिए। बाकी क्वेश्चन हम लोग करते चलेंगे और उसमें सीखते चलेंगे, और जितने टाइप के हम लोग पढ़ेंगे उसमें वन बाई वन करके आपको समझ में आता रहेगा, ठीक है। तो चलिए अब सीधे बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ। इन चीज़ों को आपने अगर ध्यान में दिया है तो आराम से क्वेश्चन बन जाए। तो देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है एक्स वाई से बीस परसेंट कम है, तो y minus x upon y comma x upon x minus y. अब यहाँ पे क्वेश्चन को देखिए, पहले क्या होता है, समझना होता है। एक्स वाई से बीस परसेंट कम है, मतलब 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 क्या हुआ कि वाई को अगर आप हंड्रेड सपोज करिए तो बोल रहा है ना एक्स वाई से बीस परसेंट कम है, ठीक है। तो एक चीज़ और समझिए कि अगर बीस परसेंट कम बोले, देखिए कोई भी चीज़ अपने आप में क्या होती है, हंड्रेड परसेंट होती है। अगर आपसे बोल रहा है कि बीस परसेंट कम, तो हंड्रेड में बीस कम करिए, यानी कितना मिला, अस्सी परसेंट मिला। अगर बोल रहा है बीस परसेंट ज़्यादा, यानी मोर देन ट्वेंटी परसेंट। तो अगर ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा है तो कितना हो जाएगा, हंड्रेड में ट्वेंटी ऐड कर देंगे तो कितना मिल जाएगा, वन ट्वेंटी परसेंट। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिए। तो यहाँ पे बोला है कि एक्स वाई से बीस परसेंट कम है, तो अगर वाई हंड्रेड है ना तो एक्स कितना होगा, बीस परसेंट कम मतलब अस्सी होगा, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन कितना आसान हो गया। जैसे ही आपने सपोज किया कि अगर वाई हंड्रेड है तो एक्स कितना होगा, बीस परसेंट कम यानी अस्सी होगा। तो यहाँ पे वाई की वैल्यू रखिए, तो वाई माइनस एक्स यानी हंड्रेड माइनस एट्टी अपॉन कितना हो गया, ट्वेंटी अपॉन में हंड्रेड। भाई y माइनस एक्स जब आप वैल्यू रखेंगे, बस मैं आपको रख के बता रहा हूँ, अदरवाइज ये क्वेश्चन ओरली सॉल्व हो जाएंगे। तो कितना हो जाएगा, हंड्रेड माइनस एट्टी अपॉन में y की वैल्यू हंड्रेड, तो ये बन जाएगा आपका ट्वेंटी अपॉन में हंड्रेड मीन्स वन अपॉन फाइव। यानी ऑप्शन नंबर ए के साथ आप बिल्कुल जा सकते हैं, क्योंकि इसी में वन अपॉन फाइव है, बाकी किसी में नहीं है। अगर आप इसको चेक करेंगे तो इसका भी आंसर वही आएगा। तो x की वैल्यू देखिए एट्टी है, x की वैल्यू एट्टी माइनस वाई की वैल्यू हंड्रेड, तो ये हो गया एट्टी अपॉन माइनस ट्वेंटी, तो मिल गया कितना, माइनस फोर, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिल्कुल क्वेश्चन को पढ़ेंगे और सॉल्व कर देंगे, कुछ भी करने की जरूरत नहीं होगी, बस आप कॉन्सेप्ट को क्लियर रखिए, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, एक विद्यार्थी ने किसी संख्या को पाँच बटे तीन से गुणा करने के स्थान पर इसे तीन बटे पाँच से गुणा कर दिया, तो परिकलन में प्रतिशत त्रुटि ज्ञात कीजिए। तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप ध्यान दिया करिए कि जैसे मान लीजिए इसका जो डिनोमिनेटर है, जो हर है, तीन और पाँच है, है ना, तो तीन और पाँच का एलसीएम ले लीजिए। तो तीन और पाँच का लसा कितना होता है, पंद्रह होता है। तो संख्या को मान लीजिए कि पंद्रह हो गया, और पंद्रह को अगर पाँच बटे तीन से गुणा करेंगे तो देखिए तीन से कट जाएगा, तीन पच्चीस पंद्रह, कितना आ जाएगा, पाँच पच्चीस पच्चीस आ जाएगा। फिर वही चीज़ बोल रहा है कि संख्या, संख्या मतलब पंद्रह को पाँच बटे तीन बटे पाँच से गुणा कर दिया, तो पाँच से इसको कट करेंगे तो पाँच दिया पंद्रह, तो कितना आ गया नौ, मतलब आना चाहिए था पच्चीस और आ गया नौ, तो कितने परसेंट की त्रुटि हो गई, तो ये आपको ये बताना है। तो देख लीजिए कितने परसेंट का नुकसान हो गया, पच्चीस आना चाहिए था, नौ आ गया, तो यानी मतलब आ, कितने परसेंट हो गया, पच्चीस आना चाहिए था, ठीक है, नौ आ गया, तो कितना परसेंट हुआ, नाइन ऊपर लिखेंगे, पच्चीस आना चाहिए था तो पच्चीस नीचे इंटू हंड्रेड परसेंट। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस चौक का सौ, कितना आ जाएगा, नौ चौके छत्तीस। अब एक चीज़ ध्यान दीजिए, ये जो छत्तीस परसेंट है मतलब इतने परसेंट का क्या हुआ, इतना परसेंट कम आया है, है ना, तो कितने परसेंट का त्रुटि हो गया, इतना परसेंट कम आया है तो कितने परसेंट का त्रुटि हो गया, तो आप कह सकते हैं कि हंड्रेड में से छत्तीस को माइनस कर देंगे तो कितना मिल जाएगा, चौंसठ परसेंट की त्रुटि आ गई। तो एक तरीका तो आपका ए वाला हो गया, है ना, कि ए त्रुटि हो गया, मतलब ऐसे आप निकाल सकते हैं। दूसरा चीज आप क्या कर सकते हैं कि यहाँ से देखिए, आना चाहिए था पच्चीस और आ गया कितना नौ, तो कितने परसेंट कम आ गया, यहाँ से यहाँ जाने पे, इधर जाने पे कम हो रहा है ना, तो कितना कम हो रहा है, अगर इसको आप माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, सोलह, सोलह की कमी आ रही है और इनिशियल वैल्यू कितनी है पच्चीस और इंटू सौ। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो पच्चीस चौका सौ, तो आपका आंसर कितना आएगा, सिक्सटी फोर परसेंट आएगा। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। देखिए आना चाहिए था पच्चीस और आ गया नौ, तो कितने परसेंट की कमी हो गई, आप समझिए इसको। तो पहले मैंने निकाल लिया कि इतने परसेंट कम हुआ चौंसठ परसेंट, है ना, तो त्रुटि कितने हो गई, यानी छत्तीस परसेंट कम हुआ ना, तो हंड्रेड परसेंट उसको आना चाहिए था, बट छत्तीस परसेंट कम आया है, तो हंड्रेड में से छत्तीस घटा दिया तो त्रुटि हो गई चौंसठ परसेंट की। या तो आप यहीं पे समझ लीजिए कि डायरेक्ट यहीं पे कम या अधिक वाला कॉन्सेप्ट लगा लीजिए कि अगर कभी भी आ, बोला है कितने परसेंट की कमी हुई है ना, पच्चीस पहले आना चाहिए था, बाद में नौ आना चाहिए था, पच्चीस में से नौ को माइनस करेंगे तो सोलह की त्रुटि हो गई और इनिशियल वैल्यू पच्चीस है इंटू हंड्रेड आपका आंसर आ जाएगा। तो आप दोनों तरीके में से चाहे जैसे भी दिमाग से कर सकते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, यदि ए का अस्सी परसेंट बी के पचास परसेंट और बी बराबर ए का एक्स परसेंट तो एक्स का मान बताइए। तो देखिए ए का कह रहा है अस्सी परसेंट बराबर बी का पचास परसेंट, तो इसका मतलब एक कहना क्या चाह रहा है, ए का अस्सी परसेंट ना, तो ए का अस्सी परसेंट मतलब आप समझते हैं कि एट्टी अपॉन हंड्रेड मन में कर सकते हैं, या इसको बोल सकते हैं कितना, जीरो जीरो काट लीजिए। चलिए इधर भी लिख लेते हैं, बी का पचास परसेंट का वैल्यू कितना होता है वन बाई टू, पचास परसेंट की वैल्यू होती है वन बाई टू। अब इसको चार से दो से काट सकते हैं, दो चौके आठ, दो पंजे दस, ये हो गया चार बटे पाँच। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो कितना मिल जाएगा, ए अपॉन बी, बी को मैं अपॉन में लेके आ रहा हूँ, ठीक है, ए उधर चला जाएगा और फोर इधर आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा पाँच बटे आठ आ जाएगा, ठीक है। अब बोल रहा है कि बी बराबर ए का एक्स परसेंट, अब बोला है बी बराबर ए का एक्स परसेंट, तो जब क्वेश्चन को देखिए बी बराबर ए का एक्स परसेंट, यही ना, परसेंट का मतलब होता है हंड्रेड, तो यहाँ से क्या मिल जाएगा, अब यहाँ पे इस बी को इधर उठा लाइए तो ए बन जाएगा ए अपॉन बी, और इसको इधर उठा लाइए तो ए कितना हो जाएगा हंड्रेड अपॉन में एक्स, ठीक है। ए अपॉन बी की वैल्यू कितनी है पाँच बटे आठ है, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, देखिए एक्स की वैल्यू जब आप सॉल्व करेंगे तो हंड्रेड मल्टीप्लाई में एट चला जाएगा, फाइव डिवाइड में आ जाएगा, पच्चीस पाँच से कट जाएगा, पाँच दूना दस बीस, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन सिक्सटी आ जाएगी। तो आपका ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा बस इधर उधर कैलकुलेशन था, बाकी कुछ भी नहीं था। बी का हाफ यानी बी बाई टू बराबर हो रहा है अस्सी के चार बटे पाँच के, मतलब ए के चार बटे पाँच के, फिर उस हिसाब से कंडीशन निकाल के आपको सॉल्व करना था, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार को अड़तीस परसेंट वोट मिले। ध्यान दीजिए एक चुनाव है उसमें एक को अड़तीस परसेंट मिले तो दूसरे को कितने मिले होंगे, अड़तीस दो सत्तर, अड़तीस दो चालीस साठ, यानी बासठ परसेंट मिले होंगे, ठीक है। यानी ये पहले को मिले, ये दूसरे को मिले। तो कह रहा है वह बहत्तर सौ मतों से हार गया। तो देखिए जिसको बासठ परसेंट वोट मिला है मतलब वो बासठ परसेंट पाया है और जीत गया है, तो ये कितने परसेंट कम वोट पाया है, तो मतलब इन दोनों के डिफरेंस के इक्वल होगा। तो दोनों का डिफरेंस अगर आप निकालेंगे तो आठ अड़तीस माइनस बासठ यानी कितना आ जाएगा, आठ, सॉरी बारह में से आठ गया चार, है ना, फिर पाँच में से तीन गया दो, यानी चौबीस परसेंट का डिफरेंस आया। मतलब इतने परसेंट से वो हारा है और कितने परसेंट मतों से आ रहा है बहत्तर सौ, तो जो चौबीस परसेंट है वो बहत्तर सौ के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो बहत्तर सौ, तो वन परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, चौबीस तिया बहत्तर तीन सौ। अब हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, क्योंकि वोट अपने आप में हंड्रेड परसेंट होगा, तो आप क्या करेंगे तीन सौ में सौ से गुणा कर देंगे, यानी टोटल हो जाएगा तीस हज़ार। तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे फोर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम में। चलिए बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। एक सौ बीस का पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट का मतलब आप समझते हैं ना एक बटे चार, तो एक सौ बीस का एक बटे चार हो गया प्लस तीन सौ अस्सी का चालीस परसेंट, ठीक है। तो देखिए बीस परसेंट की वैल्यू कितनी होती है, बीस परसेंट का मतलब होता है एक बटे पाँच, ठीक है। बीस चालीस परसेंट अगर आपसे बोला तीन सौ अस्सी का, तो हम चाहे तो ऐसे भी निकाल सकते थे, ठीक है, कि एक सौ अस्सी का, तीन सौ अस्सी का दस परसेंट कितना होगा, सोचिए। अगर आप इसको ओरली अगर सॉल्व करना चाहते तो कैसे करते, देखिए ध्यान से, एक सौ बीस का पच्चीस परसेंट है ना, तो एक सौ बीस का दस परसेंट कितना हुआ, एक जीरो हटा दीजिए बारह, बीस परसेंट कितना हो जाएगा, दो से गुणा कर दीजिए, ठीक है, बारह दूना चौबीस, पाँच परसेंट कितना हो जाएगा छः, तो टोटल हो गया चौबीस छः तीस, चौबीस छः तीस, तो ये थर्टी आ गया। तीन सौ अस्सी का चालीस परसेंट, तो देखिए दस परसेंट होगा अड़तीस, एक जीरो हटा देंगे ना, दस से डिवाइड करेंगे तो चालीस परसेंट अड़तीस इंटू चार, तो चार चौके सोलह, एक सौ साठ, और उसमें से आ, कितना हो रहा है अड़तीस, यानी आपने कितना दो ज़्यादा जोड़ दिया ना, तो चार दूना आठ घटा दीजिए, तो एक सौ साठ में से आठ चला गया तो कितना मिल गया एक सौ बावन, तो ये आ गया एक सौ बावन इक्वल टू तीन सौ सैंतीस का कितना, ठीक है, ये आपसे पूछा हुआ है, तो इन दोनों को आप जोड़िए तो कितना आ गया टू एट टू, एक सौ बयासी, और नीचे क्या आ जाएगा छः सौ सैंतीस इक्वल टू एक्स। बस इसको आपको सॉल्व कर लेना है। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या आंसर आएगा। देखिए 91 से कट रहा है तो 91 से दो बार में कट जाएगा, 91 से सेवन बार में कट जाएगा, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी टू अपॉन सेवन, तो आपका ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से मैंने आपको टाइप वन के सारे क्वेश्चंस करा दिए हैं, ठीक है, और ये बिल्कुल बेसिक थे, बाकी इसमें कुछ भी नहीं था। नेक्स्ट टाइप से आपको कुछ चीज़ें और समझ में आएंगी percentage की, तो वीडियो में बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको हमेशा मेरी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। तो चलिए ठीक है, वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। Okay, thanks for.